हेलो फ्रेंड्स, वेल्कम टू खाना इंडिया का, आज हम मूव स्प्राउट्स बनाना सीखेंगे, जो की बहुत आसान है, और हर कोई अपने घर पर ही स्प्राउट्स बना सकता है, आई ये स्टार्ट करते हैं, इस प्राउट्स बनाने के लिए मैंने ग्रीन सावुत मूं दाल ले लिए है, अब हम इसको इस तोल में डालकर पानी में भिगो देंगे, इसको हम सिक्स आवर्स तक भिगो कर रखेंगे, हम सिक्ठाप मैं कर दूकेर इसको हमिले झालकर ग्री में विस्टा करेंगे, क्लिज़क मैं वार्स बना सकता है, श्राउट्स पूकेके रखेंगे, ja भुपरेंगे, अब हमने दाल को चल दे में निकाल लिया है और हम एक हेली टॉबल से इसको कवर करके रख देंगे ऐसे हम इसको खबर कर देंगे और त्वयल अबर्स के लिए छोड़ देंगे डिया हो जाएँगे जो हमने इसप्राउट्स वनानी के लिए रखे थे इसको अभी हमें ट्वयल आवर्स से जाद हो गया है कि हमारी दाल अंपुरित हुई है नहीं इसको मैंने वीठ में एक बार पानी डाल के और टौवल को गीला कर दिया था देखते हैं देखें कितने अच्छे स्प्राउट्स बनकर तयार हो गया है अब हम इन इस्प्राउट्स को अच्छे से वाउश कर लेंगे फिर हमारे खाने के लिए तयार है इसको हम फ्रीज में रटकर वन वीक तक खा सकते हैं अगर आपको मेरी रेसीपी अच्छी लगी हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें लाइक करें और अपने दोस्तों में शेयर करें